नमस्कार मित्रों, मेरा नाम pankaj है और आप लोगों का मेरे चैनल बेसिक्स विद pankaj पे स्वागत है। कुछ सवाल हैं आप लोगों की तरफ से, मैं उसका आंसर देने का प्रयास कर रहा हूं बहुत ही शॉर्ट वीडियो में। सबसे पहले सवाल है कि कट ऑफ पे क्या प्रभाव पड़ेगा supplementary result आने के बाद, खासकर पीजीटी computerscience पे, और supplementary result कब आएगा। बहुत ही छोटा छोटा वीडियो बनाऊंगा मैं। सबसे पहले K k Pathak सर का एक न्यूज़ है, मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूँ। आप लोगों को पता है, लेकिन मैं अपना पर्सपेक्टिव, अपना एंगल देना चाहता हूँ कि K k Pathak सर का इस्तीफा हो चुका है, ऐसा मीडिया से खबर आ रहा है। पता नहीं क्या सच्चाई है क्या नहीं है, हम लोग उसमें नहीं जाएंगे। लेकिन एक चीज़ जो है हमें परेशान करती है कि bpsc दावा करता है, किया भी होगा, कि हमने जो एग्ज़ाम लिया है वो पूरी तरह से व्यवस्थित था, कहीं से भी कोई गलती हुई नहीं है। लेकिन अभी जो न्यूज़पेपर में खबरें आ रही हैं कि हर ज़िला में 10% जितने भी टीचर नियुक्त हुए हैं उसमें 10% फर्जी टीचर निकल रहे हैं, खासकर जब उनका बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन हो रहा है। तो बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन हो रहा है तो ये 10% टीचर जो हैं कैसे फर्जी निकल रहे हैं, ये सवाल बनता है। ये सवाल हर लोगों से होगा जो इससे संबंधित है, क्योंकि ये आंकड़ा छोटा नहीं है। और लगभग अगर पूरे बिहार में बात की जाए तो ये टोटल 17,000 हैं, विभिन्न न्यूज़ के चैनल न्यूज़ से पता जो चल रहा है। उसके अलावा भी आपने सारे सीटों को भरा नहीं, खासकर पीजीटी computerscience में बात की जाए तो यूआर में बहुत सारी सीटें खाली रह गई 91 कट ऑफ जाने के बाद भी, तो सवाल बनेगा। अगर कोई सवाल आपसे कर देता है तो आपकी प्रतिष्ठा भी तुरंत धूमिल हो जाती है और आप लोग बैन कर देते हैं। तो ऐसा नहीं है हम लोग सवाल करेंगे, आप चाहे कुछ भी करें, सवाल करना अधिकार है। छवि आपकी धूमिल हो रही है तो छवि इतनी कमज़ोर क्यों बना के आप लोगों ने रखी है कि आप लोगों की छवि तुरंत से धूमिल हो जा रही है किसी के कहने से। दूसरा सवाल कि supplementary result कब आएगा? भाई जहाँ तक मुझे पता चला है नेक्स्ट वीक तक आने की संभावना है, कुछ कह नहीं सकते हैं। पीजीटी computerscience का supplementary result में क्या प्रभाव पड़ेगा? बहुत ज़्यादा नहीं, यूआर का कट ऑफ थोड़ा बहुत कम होगा तो एक मार्क्स कम होगा, इससे ज़्यादा मुझे नहीं लग रहा है। मैं गलत हो सकता हूँ, गलत हो भी जाऊँ, 2-3 मार्क्स कट ऑफ कम चला जाए, ठीक है। लेकिन पीजीटी computerscience में एक मार्क्स या फीमेल वगैरह में किसी भी कैटेगरी में एक मार्क्स से ज़्यादा का डिफरेंस नहीं होगा, ठीक है। और कितनी सीट आएगी आपको पहले ही बता दिया है मैंने, bpsc ट्री ट्री 3.0 में सीटें रहेंगी, 1000 के अप्रॉक्स तो अभी दिख रही हैं और भी बढ़ सकती हैं, इसलिए तैयारी में लगे रहें, अभी से तैयारी में लगे रहें, कोई एक्सक्यूज ना दें। इस सिस्टम है ऐसे ही चलेगा, प्रॉब्लम आएगी जाएगी, हर बार अलग-अलग तरीके के लोग हथकंडे अपनाएंगे, चीज़ें संस्थागत हो गई हैं। मुझे तो यही लग रहा है, मैं फर्स्ट डे से फर्स्ट वीडियो से ही बोल रहा हूँ। और आपके निर्णय, किसी के भी निर्णय से अगर एक व्यक्ति भी परेशान होता है तो उनके लिए आवाज़ उठाना कोई बुरी बात नहीं है। इस तरह की बातें हम जैसे लोगों को अगर समझ में आ रही है तो ज़रूर करनी चाहिए, और इसको आप लोग अन्यथा ना लें।
और पढ़ाई करते रहें। ठीक है, धन्यवाद। ऐसे ही इन्फॉर्मेशन के लिए आप लोग हमसे जुड़े, इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। ओके।